राधे krishna फ्रेंड्स, welcome करती हूँ आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पे हम kanha ji related craft videos बनाते हैं। तो आज जो मैं बनाने जा रही हूँ वो है समर स्पेशल jhabla for kanha ji. ये मैं एट नाइन नंबर के kanha ji के लिए बना रही हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग साइज़ जो है एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं कुछ इस तरह का टेडी प्रिंट में कॉटन का फैब्रिक ले लूँगी। ये फैब्रिक आपको kanha ji का जितना लेंथ झबले की रखनी है उस लेंथ के अकॉर्डिंग लेना है। जितनी लेंथ रखनी है उतनी लेंथ ले लीजिए, विड्थ एक्स्ट्रा ले लीजिए। मैंने चौदह इंच ली है, ग्यारह इंच की मैं पजामे की विड्थ लेती हूँ तो उससे तीन चार इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है। तो इसी तरह से आप अपने kanha ji की मेज़रमेंट जो है इजीली पता कर सकते हैं। इसको मैं दो पार्ट्स में कट करूँगी, फ्रंट एंड बैक में। तो ये जो मेरे पास है seven and half inches by साढ़े पाँच इंच के दो पीसेस आ गए, एक फ्रंट एक बैक। अब मैं साथ ही साथ इसमें कट करूँगी स्लीव्स वाला पोर्शन, क्योंकि हमने जो है हैमिंग के लिए नहीं लेना इसमें फैब्रिक, क्योंकि हम स्लीव्स वाले पोर्शन जो ऐड करेंगे वो शोल्डर्स पे ऐड होगा। तो ये मैंने एट बाई टू इंचज़ के दो पीस लिए हैं दोनों स्लीव्स के लिए। एट बाई टू इंचज़ का पीस लेके मैंने इसको नीचे से हैम कर देना है। दोनों पीसेस को नीचे से हैम कर दीजिए। हैम करने के बाद इसको हम जो है फ्रंट और बैक जो पीस लिए है उसके साथ अटैच करेंगे। अटैच करने से पहले हम बैक वाले पोर्शन को ओपन करेंगे, जिस तरह से हम शर्ट्स वगैरह में करते हैं तभी kanha ji को पहना पाएंगे। तो इसको हम मिड से कट कर देंगे। देन हम इन दोनों को हैम करते हुए वेलक्रो टेप अटैच कर देंगे, जिससे ये दो पार्ट्स बन जाएंगे। क्योंकि kanha ji को कोई भी फैब्रिक कपड़ा जो पहनाना है वो बहुत मुश्किल है। अगर हम वेलक्रो टेप ऐड नहीं करते तो हम पहना नहीं पाएंगे, इसीलिए हमने बैक साइड से ओपन करके इसमें वेलक्रो टेप ऐड कर देनी है। आप चाहो तो बटन वगैरह भी ऐड कर सकते हैं अगर वेलक्रो टेप आपके पास नहीं है तो। तो इस तरह से ये देखिए, ये बैक का पोर्शन हो गया एंड ये वाला फ्रंट का पोर्शन हो गया। अब हमने इन स्लीव्स को अटैच करना है। स्लीव्स को अटैच कैसे करना है ये देखिए, इस तरह से हमने एक को इसके साथ अटैच करना है, सेकंड साइड को बैक साइड के साथ अटैच करना है। इस तरह से आपको सीधा उल्टा देख के अटैच करना है। ये देखिए, इसको कुछ इस तरह से अटैच करना है, एक स्लीव को एक साइड, दूसरी स्लीव को दूसरी साइड। आपको लेंथ वाली साइड में स्लीव को अटैच करना है, ऊपर वाली साइड में, शोल्डर वाली साइड में अटैच नहीं करना। आप पहले क्या करिए, दोनों स्ट्रिप्स को एक ही जो पार्ट है उसके साथ अटैच कर लीजिए, स्टिच कर लीजिए। देन सेकंड पार्ट को के साथ इस तरह से अटैच कर दीजिए। फ्रंट से फ्रंट मिला के इधर अटैच करिए, फ्रंट से फ्रंट मिला के इधर अटैच करिए। तो ये इजीली आपकी जो स्लीव्स है वो अटैच हो जाएगी।
स्लीव्स अटैच होने के बाद हमें क्या करना है, ऊपर वाली साइड में हमें जो है इलास्टिक इंसर्ट करना है, क्योंकि आपको पता चल रहा है कि स्लीव्स इतनी बड़ी हमने क्यों ली है, क्योंकि हम इलास्टिक इंसर्ट करेंगे तभी ये प्रॉपर लुक आएगी स्लीव की एंड छपले की भी। तो हम क्या करेंगे, ऊपर से हैम करते हुए इस तरह से आपको ब्रेक वाला इलास्टिक ले लेना है। इसको एक साइड पे स्टिच करना है इलास्टिक को, ताकि ये निकले नहीं, और देन हम इसको हैम करते जाएंगे और इलास्टिक को खींच के लगाते जाएंगे। इस तरह से पहले आप इलास्टिक को स्टिच कर लीजिए, नहीं तो ये निकल जाएगा। देन हम इस तरह से इलास्टिक रख के हैमिंग कर देंगे। तो ये देखिए, हैमिंग करने के बाद सेकंड साइड पे भी आपको इलास्टिक को खींच लेना है और जितना आपको रखना है उतना रखने के बाद स्टिच कर देना है, उसको वहीं पे पक्का कर देना है। दो तीन स्टिच लगाने हैं ताकि खुले नहीं। तो ये कुछ इस तरह से जो है ऊपर वाली शेप बन के आ गई है। स्लीव्स एंड नेक जो है वो रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं इस तरह से ये फ्रिल वाला लुक आएगा। अब हम इसमें फिटिंग का स्टिच देंगे। इसको प्रॉपरली सेट कर लीजिए और यहाँ पे sleeves sleeves and as well as नीचे की फिटिंग एक ही साथ में हम दोनों स्टिच लगा लेंगे। इस तरह से ये देखिए, ये स्लीव इस तरह से kanha ji के ऊपर सेट हो जाएगी। तो ये हम सिल लेंगे। सिलने के बाद हम नीचे की जो हैमिंग रह गई है वो करेंगे, वेलक्रो टेप ओपन करेंगे, देन हम इस तरह से हैम कर देंगे इस झबले को। तो ये jhabla जो है बन के रेडी हो चुका है। अब इसको सीधा टर्न आउट कर लीजिए। ये देखिए, ये है इसकी फाइनल लुक। ये स्लीव्स के ऊपर ये पोर्शन आएगा। आप चाहो ऑफ शोल्डर की तरह इसे पहना सकते हैं या ऊपर की साइड इसे एज अ शोल्डर की तरह पहना सकते हैं। तो ये देखिए इसका फाइनल लुक। ये पहनाने के बाद kanha ji पे कुछ इस तरह का लगता है। ये देखिए इसका प्यारा सा लुक, साइड लुक कुछ इस तरह का है। बैक में वेलक्रो टेप है और फ्रंट बैक जो है लुक सेम आएगी क्योंकि हमने सेम नेक में वर्क किया है दोनों साइड्स पे। आप चाहो यहाँ पे डोरी टाई अप कर सकते हो वेस्ट पे, उससे ये नीचे की साइड पे घेरे की लुक अलग से आ जाएगी। तो आपको ये कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। राधे कृष्णा फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।